नेबुला मैथ्स के इस वीडियो में हम लोग त्रिभुजों का क्षेत्रफल निकालने के काम आने वाले हीरोन फार्मूला को समझेंगे और उस पर आधारित सवालों को भी हल करेंगे। त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए बहुत सारे फार्मूले हैं, जिसमें से एक फार्मूला है जबकि त्रिभुज का आधार दिया हो और उसकी ऊंचाई दी हुई हो। उस अवस्था में त्रिभुज का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है आधार गुणे ऊंचाई बटे दो। इसी तरह एक दूसरा फार्मूला होता है जो समबाहु त्रिभुज के लिए काम करता है। समबाहु त्रिभुज आप जानते हैं, ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएँ बराबर हों। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है करणी में तीन बटे चार गुणे भुजा का वर्ग। इसी तरह त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने का एक और फार्मूला है जो तब काम करता है जब त्रिभुज की तीनों भुजाएँ दी गई हों। त्रिभुज चाहे समबाहु हो, चाहे समद्विबाहु हो, चाहे विषमबाहु हो, कहने का मतलब भुजाओं की माप चाहे कुछ भी हो, ये तीसरा वाला फार्मूला काम करता है। इसी फार्मूले को हम हीरोन फार्मूला कहते हैं। तो आइए हीरोन फार्मूला को हम विस्तार से समझते हैं। फार्मूले को समझने के लिए बोर्ड पर त्रिभुज का एक चित्र बनाया गया है। त्रिभुज के शीर्षों को हम क्रमशः कैपिटल ए, कैपिटल बी और कैपिटल सी से प्रदर्शित कर देते हैं। शीर्ष ए के सामने की भुजा बीसी को स्मॉल ए से, शीर्ष बी के सामने की भुजा एसी को स्मॉल बी से और शीर्ष सी के सामने की भुजा ए बी को स्मॉल सी से प्रदर्शित करते हैं। रेखागणित में बिंदुओं को कैपिटल लेटर से और रेखाओं को स्मॉल लेटर से प्रदर्शित किया जाता है। अब इस त्रिभुज का हम परिमाप निकालेंगे। त्रिभुज का परिमाप निकालना आप जानते हैं, तीनों भुजाओं की माप को जोड़ देते हैं। तो इस त्रिभुज का परिमाप यानी पेरीमीटर यदि हमें निकालना हो तो तीनों भुजाओं को जोड़ देंगे, यानी कि A plus B plus C। हमने त्रिभुज का परिमाप तो निकाल लिया A plus B plus C। इसका अर्ध परिमाप यानी सेमी पेरीमीटर निकालना हो तो क्या करेंगे कि इस परिमाप A plus B plus C में दो का भाग दे देंगे, यानी परिमाप का आधा कर देंगे। अब चूंकि यहाँ सेमी पेरीमीटर है, इसी का ये एस अक्षर हम ले लेंगे और इस अर्ध परिमाप को हम स्मॉल एस से प्रदर्शित करेंगे। यानी कि ये जो एस आया है ये सेमी पेरीमीटर का एस है। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि A plus B plus C करके दो का भाग देना है। बहुत सारे स्टूडेंट गलती से तीन का भाग दे देते हैं। यदि आप तीन का भाग देते हैं यानी कि आप ए, बी और सी का औसत निकाल रहे हैं, जबकि हमें निकालना है अर्ध परिमाप। इसको ध्यान में रखिएगा। त्रिभुज का अर्ध परिमाप यानी एस निकालने के बाद अगला स्टेप ये होता है कि हम एस में से ए घटा लेते हैं, फिर बी भी घटा लेते हैं और सी भी घटा लेते हैं। यानी तीनों भुजाओं की माप को बारी-बारी से एस में से घटा लेते हैं। इतना करने के बाद त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने का एक फार्मूला है जिसे मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूं। फार्मूला ये कहता है कि क्षेत्रफल बराबर एस, उसमें गुणा करेंगे एस माइनस ए का, फिर गुणा करेंगे एस माइनस बी का और फिर गुणा कर लेंगे एस माइनस सी का, और इसका हम वर्गमूल निकाल लेते हैं। इसी फार्मूले को हम हीरोन का सूत्र या हीरो का सूत्र कहते हैं। अब आपके दिमाग में प्रश्न ये आता होगा कि इस सूत्र को हीरोन का सूत्र क्यों कहते हैं। तो दरअसल हीरोन मिस्र के एक गणितज्ञ थे, उन्होंने ही इस फार्मूले को दिया था। उन्हीं के नाम पर इस सूत्र को हीरोन का सूत्र या कभी-कभी हीरो का सूत्र भी कहते हैं। तो यहाँ पर तो हमने फार्मूले को डायरेक्ट लिख दिया था। ये फार्मूला कैसे आता है इसका प्रूफ यदि यहाँ दिया जाएगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा। प्रूफ को मैं एक अलग वीडियो में दे दूंगा। अब आइए इस हीरोन फार्मूला पर आधारित सवालों को हल करते हैं। पहला सवाल है कि एक त्रिभुज की भुजाएं 13 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर लंबी हैं, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करिए। यहाँ देखिए त्रिभुज ए बी सी में हमने ए को 13 सेंटीमीटर, बी को 14 सेंटीमीटर और सी को 15 सेंटीमीटर मान लिया है। आप किसी भी भुजा को ए बी सी मान सकते हैं, कोई अंतर नहीं पड़ेगा।
त्रिभुज का क्षेत्रफल हीरोन फार्मूला से ही निकालना पड़ेगा क्योंकि भुजाओं की माप अलग अलग है। सबसे पहला काम क्या है कि हमें एस निकालना होगा और एस निकालने के लिए ए, बी और सी तीनों को जोड़ना है और दो से भाग देना है। तो जोड़ लेते हैं तेरह प्लस चौदह प्लस पंद्रह और दो से भाग करेंगे। जोड़ने पे आएगा अंश में बयालीस बटा दो यानी आया 21 सेंटीमीटर, ये आया अर्ध परिमाप। इसके बाद हम डायरेक्ट हीरोन फार्मूला लगा के क्षेत्रफल निकालेंगे। फार्मूला मैं एक बार और लिख देता हूं ताकि अच्छे से समझ में आवे। S into S minus A, S minus B into S minus C और फिर उसका वर्गमूल निकाल लेना है। एस की ये वर्गमूल का निशान, एस का मतलब 21, एस माइनस ए यानी 21 माइनस तेरह, एस माइनस बी माने 21 माइनस चौदह और एस माइनस सी माने 21 माइनस पंद्रह। हल करिए, धीरे धीरे हल करेंगे आराम से अपना। 21 गुणे 21 में से 13 घटाएंगे आएगा 8, 21 में से 14 घटाएंगे 7 आएगा और 21 में से 15 घटाएंगे तो 6 आएगा। अब इस गुणनफल का हमें वर्गमूल निकालना है। वर्गमूल निकालने के लिए गुणनखंड विधि का प्रयोग करेंगे, जिसमें दी गई संख्याओं का छोटा-छोटा अभाज्य गुणनखंड करते हैं और फिर उसका जोड़ा बनाते हैं। कर लीजिए, 21 को हम कर सकते हैं तीन गुणे सात, आठ को कर सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो, सात सात ही रहेगा, और छः को कर सकते हैं दो गुणे तीन। ये अभाज्य गुणनखंड हो गए। अगला स्टेप होता है जोड़ा बनाना। तो देखिए इस तीन का इस तीन के साथ जोड़ा बन गया, जिसका जोड़ा बन जाता है वो करड़ी के निशान से बाहर आ जाता है अकेले। सात का भी जोड़ा बन गया, ये भी बाहर आ जाएगा। इस दो का इस दो के साथ बन गया, ये भी बाहर आ जाएगा, और इस दो का इस दो के साथ जोड़ा बना, ये दो भी बाहर आ गया। और इसके बाद इनका गुणा करेंगे तो आ जाएगा चौरासी और मात्रक हो जाएगा, चूंकि क्षेत्रफल है इसलिए सेंटीमीटर वर्ग, ये उत्तर आया। तो इस तरह से हम हीरोन फार्मूले का इस्तेमाल करके दिए हुए त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। अब आइए एक अगला सवाल देखते हैं। तो अगला सवाल है कि एक त्रिभुज की दो भुजाएं 8 सेंटीमीटर और 11 सेंटीमीटर लंबी हैं, त्रिभुज का परिमाप 32 सेंटीमीटर है, तो क्षेत्रफल ज्ञात करें। इस सवाल में दो ही भुजाएं दी गई हैं, देखिए यहाँ पे ए और बी, सी नहीं मालूम है, लेकिन हीरोन फार्मूला से त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए हमें तीनों भुजाओं की लंबाई ज्ञात होनी आवश्यक है। तो पहला काम है हमारा सी का मान ज्ञात करना, यानी तीसरी भुजा कितनी लंबी है ये पता होना चाहिए। तो इसके लिए परिमाप दिया गया है 32 सेंटीमीटर, और परिमाप क्या होता है? तीनों भुजाओं का जोड़। परिमाप 32 है, परिमाप के नीचे 32 लिखेंगे, ए की जगह पे 8 लिखेंगे, बी की जगह पे 11 लिखेंगे और सी को सी ही रहने देते हैं। इसे हल कर लेंगे। 32 में से 19 हम घटाएंगे तो आ जाएगा 13 सेंटीमीटर। अगला काम हमारा है एस निकालना। एस माने अर्ध परिमाप। अब यहाँ पे देखिए परिमाप पहले ही 32 दिया गया है, तो सीधे सीधे हमें इस 32 का ही आधा कर देना है, यानी अर्ध परिमाप एस आया 16 सेंटीमीटर। एस निकालने के लिए अब हमें a plus B plus C बटा दो करने की जरूरत नहीं है। अब की बार क्षेत्रफल निकालने के लिए मैं फार्मूला नहीं लिखूंगा, डायरेक्ट संक्षेप में करूंगा। देखिए फार्मूले के अनुसार क्या होता है, एस यानी 16, एस माइनस ए यानी 16 में से 8 घटाना है, घट के आएगा 8 गुणे एस माइनस बी यानी 16 माइनस ग्यारह यानी 5 गुणे एस माइनस सी, 16 में से 13 घटेगा तो आ जाएगा 3, और इसका हमें वर्गमूल निकाल लेना है। ऐसे आप डायरेक्ट करेंगे। यदि आप बहुविकल्पी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये सारे स्टेप्स जितना हो सके आपको मन में कर लेना है, नहीं तो टाइम लगेगा। 16 को चाहे तो डायरेक्ट चार गुणे चार कर सकते हैं, 8 को लिख सकते हैं चार गुणे दो, और 5 तो खैर 5 ही रहेगा, 3 3 ही रहेगा। इस 4 का जोड़ा लग गया, बाहर आएगा केवल 4, इस 4 का वर्गमूल 2, बाकी इन तीनों का जोड़ा नहीं लग पाएगा, तो 5 दूनी दस तिहाई तीस, ये करणी के निशान के अंदर ही रह जाएगा। 4 दूनी 8, करणी में 30, जिसका वर्गमूल निकल गया वो तो करणी के निशान के बाहर आ जाएगा, जिसका वर्गमूल नहीं निकल पाएगा वो करणी के निशान के अंदर ही रह जाएगा। जोर जबरदस्ती नहीं करते हैं। सेंटीमीटर वर्ग आंसर। अब अगला सवाल देखते हैं। सवाल यह कह रहा है कि यदि एक त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात 3 संबंध है, 4 संबंध है, 5 है और उसका क्षेत्रफल 216 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो परिमाप ज्ञात करना है और 4 विकल्प दिए गए हैं। अब इस सवाल में क्षेत्रफल दिया है और परिमाप पूछा जा रहा है, जबकि पिछले सवाल में परिमाप दिया था और क्षेत्रफल पूछा गया था।
तो आइए यहाँ पे समझते हैं। चूंकि भुजाओं का अनुपात तीन संबंध है, चार संबंध है, पाँच दिया है, तो हम मान लेते हैं कि a बराबर थ्री एक्स, बी बराबर फोर एक्स और c बराबर फाइव एक्स सेंटीमीटर के हैं। ये तरीका आप अनुपात वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। भुजाओं की माप आ गई, परिमाप होगा a plus B plus C, तीनों को जोड़ने पे आया है बारह एक्स सेंटीमीटर। इस परिमाप का आधा करने पर ही s आता है, हम लोग जानते हैं, तो आधा कर देंगे, बारह एक्स का आधा करेंगे तो आएगा छह एक्स सेंटीमीटर। अगला स्टेप क्षेत्रफल का फार्मूला लिखेंगे, ये होगा s यानी सिक्स एक्स गुणे s minus ए यानी six x minus three x गुणे, अब नीचे लिख देते हैं s minus B यानी सिक्स एक्स माइनस ये फोर एक्स और गुणे s minus सी यानी सिक्स एक्स माइनस यहाँ फाइव एक्स और ये करड़ी का निशान। त्रिभुज का क्षेत्रफल दिया गया है 216, यहाँ पे इस साइड में 216 लिखेंगे बराबर वर्गमूल के निशान के अंदर सिक्स एक्स गुणे इसे घटाएंगे तो आएगा थ्री एक्स, इसे घटाएंगे आएगा टू एक्स गुणे इसे घटाएंगे तो खाली आएगा एक्स। इधर 216 बराबर तीन दूनी छः, छः छत्तीस, यहाँ पे छत्तीस आएगा और एक्स की घात चार। इस साइड का वर्गमूल निकाल लेंगे, यहाँ है 216, 36 का वर्गमूल 6, एक्स की घात 4 है, वर्गमूल हो जाएगा एक्स की घात 2। यहाँ से एक्स स्क्वायर बराबर 216 बटे छः काट लेंगे, आ जाएगा उत्तर 36, यानी एक्स बराबर इस 36 का वर्गमूल, कहने का मतलब x बराबर 6 आया। सवाल में परिमाप पूछा गया है, परिमाप यहाँ पे देखिए बारह एक्स है, यहाँ परिमाप p बराबर बारह गुणे x के जगह पे छः रखेंगे, बारह छाक बहत्तर सेंटीमीटर आएगा और इस आधार पर विकल्प नंबर बी सही है। तो इस तरह से हम लोगों ने इस वीडियो के माध्यम से हीरोन फार्मूला और उस पर आधारित प्रश्नों को हल करना सीखा है। बने रहिएगा नेबुला मैथ्स पे। बहुत बहुत धन्यवाद।